अगली खबर की और अगली खबर आपको बता दे आज बीजीपी में होने जा रही बड़ी बैठक बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं और ऐसे में संगठन चुदाव को लेकर हो रही बड़ी बैठक बीजेपी अध्यक्ष लेंगे सदस्ता अभ्यान को लेकर बैठक और ऐसे में केंद्री ग्रिवत्री अवश्चा भी हो सकते हैं शामल सभी राज्यों के प्रभारी और सैप्रभारी शामल होंगे बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं आज बीजेपी में होने जा रही बड़ी बैठक संगठन चुनाओ को लेकर ये बड़ी बैठक होने जा रही है और ऐसे में संगठन चुनाओ को लेकर ये बड़ी बैठक का आगास होने जा रहा है ऐसे में अगर बात कि जाए तो संगठन चुनाओ को देखते हुए ये बैठक कितनी महत्तपुर्ण देखे संगठन चुनाओं को लेकर ये बैठक काफी एहम मानी जा रही है क्योंकि आज जो बैठक होने जा रही है उसमें बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडडा इसके अध्यक्षता करने जा रहे हैं जबकि तयारियों की समिक्षा करने के लिए जो है ग्रे मंत्री अमित्षा भी इस बैठक में शामिल हो सकते हैं जीde KNOW माराब अभर और दूसरे संगटन की अदिकारी वो सभी लोग आज इस बैठक में शामिल होंगे इस बैठक में जो मकसद है सूनियाइ इस बैठक का मकसद जो है वो है संगटन चुनाओं को जल्दी से जल्दी करवाना बीजेपी अध्यक्ष से लेकर सभी प्रदेशों के मंडलों के जीलों के अध्यक्षों की न्यूक्ति करना और इसमें तेजी लाना ताकि ये काम जो है जल्दी से किया जा सके और भारती जंदा पार्टी को उसका नया अध्यक्ष मिल सके जी ललिट कानपाल जी अगर बात की जाए तो बैठक में संगठन चुनाओं को लेकर और क्या कुछ मुद्दे रहेंगे जिन पर इस बैठक में चर्चा होने जा रही है देखें इस बैठक में जो एहम मुद्दे जिन पर बैठक का एजेंडा जिसे कहा जाए अगर देखा जाए तो उसमें सदस्यता अभियान को और तेज करना सदस्यता अभियान की अब तक जो अभी तक सदस्यता हुई है उसकी समेक्षा करना भारती जंता पार्टी ने एक लक्ष तै किया है उस लक्ष तक भारती जंता पार्टी पहुची है या नहीं पहुची है उसको करना इसके अलावा सदस्यों की सदस्यता का रिनुवल वो भी एक बहुत बड़ा विशय है तो कई सारे जो लक्षे है भारती जन्ता पाटी के उनको लेकर जो ये सदस्ता अभियान काफी पहले लॉंच किया गया था उसकी अब तक क्या प्रोग्रेस हुई है कितनी प् तर्नेवाद